साथियों, भारत में पोशन अभ्यान को ताकत देने वाला एक और अहम कदम आज उठाया गया है। आज गेहूं और धान सहीत अनेक फसलों के 17 नए बीजों की वेराइटी देश के किसानों को उपलब्द कराई जा रही है। हमार यहाँ अक्सर हम देखते हैं कि कुछ फसलों की सामान्य वेराइटी में किसी न किसी पौश्टिक पदार्थ या माइक्रो नूट्रिन्ट की कमी रहती है। इन फसलों की अच्छे वराइटी, बायो फोर्टिफाइड वराइटी इन कमियों को दूर कर देती हैं, अनाज की पौश्टिक्ता बढ़ाती है, बीतोई वर्षों में देश में ऐसी वराइटी, ऐसे बीजों की रिसर्च और डेवलक्मेंट में भी बहुत प्रसंशनिय काम ह हुआ है, और मैं इसके लिए अग्रिकल्चर उनिवर्सिटी सभी वज्ञानिक, क्रशी वज्ञानिक उनको बहुत बढ़ाई भी देता हूँ, 2014 से पहले, जहां इस प्रकार की जिरफ एक बैराइटी किसानों तक पहुँची, वहीं आज अलग अलग फसलों की 70, 70, 70 बैयो फोर्टिफाइड बैराइटी किसानों को उपलब्द है, मुझे खुशी है कि इसमें से कुछ बायो फोर्टिफाइड बैराइटी स्थानिया और प्रारंबिक फसलों की मदद से विक्षित की गई है.